यहाँ पर एक क्वेश्चन है, predict the order of reactivity, यानी हमें reactivity का ऑर्डर बताना है of the following four isomers. नीचे जो है चार आइसोमर्स दे रखे हैं, हम जानते हैं आइसोमर्स कौन होते हैं, जिनके मॉलिक्यूलर फार्मूले सेम होते हैं, है ना, यानी कितने कार्बन है, कितने हाइड्रोजन है, ठीक है, ये क्या होंगे उनमें सबके सेम होंगे, बस उनकी क्या है स्ट्रक्चर्स अलग-अलग होगी। टुवर्ड्स SN2 reaction, और ये हमें किस बेसिस पर बताना है, SN2 reaction के प्रति, है ना, SN2 reaction के अगेंस्ट इनकी reactivity क्या होगी इन चारों में से, इसका ऑर्डर हमें बताना है। तो यहाँ पर आंसर होगा थ्री। ये किस तरह से होगा आइए हम देखते हैं। जैसा कि क्वेश्चन में हमें दे रखा है कि ये reactivity का जो ऑर्डर है ये हमें किसके संबंध में बताना है, SN2 reaction के संबंध में बताना है, यानी बायोमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction के संबंध में हमें reactivity बताना है, ठीक है। तो हम SN2 reaction की एक छोटी सी जानकारी ले लेते हैं। हम जानते हैं क्या होता है हमारा एल्किल हैलाइड, ठीक है, और इसकी रिएक्शन जब किसी न्यूक्लियोफाइल से कराई जाती है, मान लो हम ये हाइड्रोक्साइड आयन से करवा रहे हैं, ठीक है, लेकिन हम जानते हैं SN2 reaction में जो है हैलाइड आयन के निकलने से पूर्व एक ट्रांजिशन स्टेट आती है, यानी SN2 reaction में हैलाइड आयन के निकलने के बाद जो है हाइड्रोक्साइड आयन नहीं जुड़ता, हैलाइड आयन के जुड़े रहते हुए ही हाइड्रोक्साइड आयन भी हल्के से अटैच हो जाता है, किससे, एल्किल ग्रुप से। तो ये हाइड्रोक्साइड आयन कहाँ से, लेफ्ट साइड से अटैक करता है। तो यहाँ पर जो है ये एल्किल ग्रुप हो गया और अभी भी हैलाइड आयन इससे अटैच ही है, यानी हैलाइड आयन चला जाए उसके बाद हाइड्रोक्साइड आयन आए, ऐसा जो है SN2 reaction में नहीं होता। ये क्या होता है, हाइड्रोक्साइड आयन बहुत हल्के बॉन्ड से जो है इससे एल्किल ग्रुप से अटैच हो जाता है। ये हमारी इंटरमीडिएट स्टेट क्या कहलाती है, ट्रांजिशन स्टेट। फिर कुछ समय के बाद क्या होता है, ये बॉन्ड हार्ड होने लगता है और ये जो हमारा हैलाइड आयन जो एल्किल ग्रुप के साथ बनाता है, ये बॉन्ड धीरे-धीरे क्या होने लगता है, वीक होने लगता है। कुछ समय के बाद ये बॉन्ड पूरा हार्ड हो जाता है, स्ट्रांग हो जाता है और यहाँ से हमारा जो है हैलाइड आयन ब्रेक हो जाता है, ठीक है ना, कमज़ोर होके। जैसा कि हमारी SN2 reaction के नाम से है बायोमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction, तो इस रिएक्शन में बायोमोलिकुलर यानी एक तो हमारा एल्किल हैलाइड और एक हाइड्रोक्साइड, इस रिएक्शन में जो है दो मॉलिक्यूल भाग लेते हैं, तो ये हो गई बायोमोलिकुलर। और एक न्यूक्लियोफाइल क्या करता है, दूसरे न्यूक्लियोफाइल को क्या कर देता है, सब्सटीट्यूट कर देता है। तो ये बायोमोलिकुलर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन reaction है। क्या बनता है इसमें फिर, एल्कोहल बन जाता है, क्योंकि अटैक करने वाला क्या है, हाइड्रोक्साइड ग्रुप है, ठीक है। तो ये हमने एक थोड़ी सी जानकारी ली, यानी यहाँ पर आप ये ध्यान रखें कि ये जो न्यूक्लियोफाइल जो अटैक करता है वो कहाँ से करता है, लेफ्ट साइड से करता है। अब हमारे ऑप्शंस हम चेक कर लेते हैं। ऑप्शन चेक करने से पहले हम यहाँ लिख लेते हैं क्या क्या बन गया अपना, आर ओ एच बन गया है, ठीक है ना, और क्या बन गया है अपना हेलाइड आयन, ठीक है। अब हम ऑप्शंस देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने हमारे चारों ऑप्शंस लिख लिए हैं, वन टू थ्री फोर, है ना, और इसकी रिएक्शन हम यहाँ पर ये न्यूक्लियोफाइल से हाइड्रोक्साइड ग्रुप से करवा रहे हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, सबसे पहले न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, है ना, और ये न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, यहाँ से क्लोराइड आयन को रिप्लेस कर देगा, सब्सटीट्यूट कर देगा। लेकिन रिप्लेस करने से पहले जैसा मैंने बताया एक इंटरमीडिएट स्टेट, ट्रांजिशन स्टेट आएगी, यानी Cl के निकलने के पहले ही हाइड्रोक्साइड आयन इससे जुड़ जाता है। और ये कहाँ से अटैक करता है, लेफ्ट साइड से अटैक करता है। तो यहाँ पर क्या होगा, ये न्यूक्लियोफाइल यहाँ पर इस कार्बन पर इसने अटैक किया, तो यहाँ पर क्या जुड़ा है, ये प्रोपिल ग्रुप जुड़ा है जो कि बड़ा होता है। तो ये क्या करेगा, इसमें एक बाधा उत्पन्न करेगा, इसको न्यूक्लियोफाइल को रिपेल करेगा, घुसने नहीं देगा। लेकिन चूंकि यहाँ पर एक ही ग्रुप है, ठीक है, तो इसमें कम बाधा उत्पन्न करेगा। इस बाधा उत्पन्न करने वाले, हिंड्रेंस उत्पन्न करने वाले इफेक्ट को क्या कहते हैं, स्टेरिक इफेक्ट या हिंड्रेंस इफेक्ट। यानी ये आने वाले अटैकिंग न्यूक्लियोफाइल को क्या करता है, घुसने नहीं देता है, रिपेल करता है। चूँकि यहाँ पर एक ही बड़ा ग्रुप है तो ये ज़्यादा बाधा उत्पन्न नहीं करेगा, यानी यहाँ पर ये रिएक्शन क्या होगी, फर्स्ट वाली जल्दी हो जाएगी, ठीक है, यानी पहली वाली ज़्यादा रिएक्टिव होगी SN2 reaction के लिए। तो यहाँ पर हमारा जो फर्स्ट ऑप्शन है, है ना, नंबर एक जो एल्किल हैलाइड है हमारा, वो सबसे ज़्यादा इन चारों में रिएक्टिव होगा। अब अगर हम बाकी ऑप्शंस को अगर देखें तो हमारे थर्ड वाले ऑप्शन में क्या है, यहाँ पर ये जो बल्कि ग्रुप हैं, बड़े ग्रुप हैं, है ना,
जो कि संख्या में दो हैं, जो।
इस अटैकिंग कार्बन जिस पर जो है यह हाइड्रोक्साइड हमारा न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा, वो क्या है, इस कार्बन से दूर है, यानी बीच में एक कार्बन और आ गया है। तो यहाँ पर क्या है, ये दूरी है इससे, तो ये यहाँ पर स्टेरिक इफेक्ट शो करेगा, हिंड्रेंस इफेक्ट शो करेगा, लेकिन जो है ज़्यादा हिंड्रेंस पैदा नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर जो है हमारा थर्ड नंबर वाला जो एल्किल हेलाइड है, है ना। तो यहाँ पर हमारा जो है सेकंड नंबर पे जो रिएक्टिव होगा हमारा थर्ड ऑप्शन होगा, यानी आइसो ब्यूटिल क्लोराइड। अब हम हमारे ये सेकंड ऑप्शन को अगर देखें तो यहाँ पर जो है ये न्यूक्लियोफाइल अगर ये अटैक करेगा तो यहाँ पर एक तो जो है एथिल ग्रुप है और एक मेथिल ग्रुप है, यानी यहाँ पर ये ज़्यादा क्राउडी हो गया। और ये क्या है, इस कार्बन के पास भी है, यानी ये जो है सेकंड वाला फर्स्ट और थर्ड के बाद ये इन दोनों से कम रिएक्टिव होगा, ठीक है। यानी यहाँ पे फिर हमारा हो जाएगा सेकंड वाला ऑप्शन, ठीक है। और अब अगर हम हमारे फोर्थ ऑप्शन में देखें तो यहाँ पर जो है क्लियरली हमें लग रहा है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राउडी है, ये बल्कि ग्रुप्स ज़्यादा हैं यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्या करेंगे, इसको यहाँ पर अटैक नहीं करने देंगे, यानी सबसे कम रिएक्टिव क्या होगा हमारा, कौन सा वाला होगा, फोर्थ वाला होगा। तो हमारा आंसर क्या होगा, थर्ड वाला आंसर हो जाएगा, यानी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव फर्स्ट, फिर थर्ड, फिर सेकंड और फिर फोर्थ। तो SN2 में यहाँ पर किससे, हिंड्रेंस इफेक्ट से, स्टेरिक इफेक्ट से देखा जाता है। लेकिन अगर SN1 का पूछ लिया जाए तो वहाँ पर जो है रिएक्टिविटी जो है कार्बोकेटायन के स्टेबिलिटी से देखा जाता है, जो सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा वो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा, ठीक है। Thanks for watching.